अस्पतालों में कितने अनसेफ हैं डॉक्टर्स, ये रिपोर्ट सुनिए, ये वीडियो पूरा देखिए, आप डर जाएंगे इस रिपोर्ट को देखने और सुनने के बाद। कोलकाता के आरजीकर अस्पताल कांड से डॉक्टरों की सुरक्षा का विषय चर्चा में है। सड़कों पर छोड़िए, अस्पतालों में भी डॉक्टर सेफ नहीं है। खुद आईएमए यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की स्टडी ये कहती है, आईएमए की स्टडी ये कहती है रात की शिफ्ट में उनके एक तिहाई डॉक्टर, जिनमें ज्यादातर लेडी डॉक्टर्स होती हैं, जिनमें ज्यादातर लेडी रेजिडेंट डॉक्टर्स होती हैं। रेजिडेंट डॉक्टर का मतलब ये कि वो बच्चे जो पीजी कर रहे हैं और साथ ही साथ में सर्व भी कर रहे हैं, यानी कि इमरजेंसी, ओटी, ओपीडी में उनकी तैनाती कर दी जाती है और इसमें ज्यादातर लेडी डॉक्टर्स होती हैं, काफी अनसेफ फील करती हैं। आईएमए ये कहता है कि अड़तीस सौ पिचासी डॉक्टर्स में से पैंतीस फीसदी से अधिक डॉक्टर, ज्यादातर लेडी डॉक्टर, रात की शिफ्ट में अनसेफ या बहुत अनसेफ महसूस करते हैं। इतना ही नहीं, कुछ डॉक्टर्स ने तो ये भी कहा कि उन्हें सेल्फ डिफेंस के लिए हथियार रखने तक की जरूरत अब महसूस होने लगी है। दरअसल कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी लेडी डॉक्टर के साथ रेप और मर्डर की घटना के मद्देनजर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने एक सर्वे कराया। इस सर्वे में डॉक्टरों से नाइट शिफ्ट की परेशानियां और सुरक्षा चिंताओं को लेकर सवाल किए गए। सर्वे में यह बात सामने आई कि पैंतालीस प्रतिशत डॉक्टर्स ने बताया कि नाइट शिफ्ट के दौरान ड्यूटी रूम नहीं मिलता है। कुछ डॉक्टरों ने कहा कि वो चाकू भी रखते हैं। आईएमए यह दावा करता है कि सर्वे में अड़तीस सौ पिचासी डॉक्टर्स ने हिस्सा लिया। ये संगठन की ओर से किया गया अब तक का सबसे बड़ा सर्वे है। Research cell Kerala state IMA के चेयरमैन डॉक्टर राजीव जयदेवन और उनकी टीम द्वारा तैयार किए गए इस सर्वे के नतीजों को आईएमए के केरल मेडिकल जर्नल के अक्टूबर दो हज़ार चौबीस अंक में प्रकाशन के लिए मंजूरी मिल गई है। सर्वे में शामिल लोग बाईस से अधिक राज्यों से थे। इनमें से पिचासी प्रतिशत की उम्र पैंतीस साल से कम थी, जबकि इकसठ प्रतिशत इंटर्न या पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी डॉक्टर्स थे, जैसा हमने वीडियो में भी आपको शुरू में बताया। सर्वे में महिलाओं की संख्या तिरसठ फीसदी थी। ये एमबीबीएस के कुछ कोर्स में महिला पुरुष के अनुपात के बराबर है। सर्वे की माने तो अस्पतालों में चौबीस दशमलव एक फीसदी डॉक्टर्स ने खुद को असुरक्षित और ग्यारह दशमलव चार फीसदी डॉक्टर्स ने खुद को बहुत ही असुरक्षित महसूस करने की बात को कहा है। इस तरह से एक तिहाई डॉक्टर्स असुरक्षित महसूस करते हैं। असुरक्षित महसूस करने वालों में महिलाओं की संख्या सबसे ज्यादा है। हालांकि बीस से तीस साल के डॉक्टर्स में यह डर कम था। इस ग्रुप में अधिकतर इंटर्न और पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स शामिल थे। अब इसका कारण क्या है पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स का, यहाँ हम आपको बता दें कि क्या होता है कि अगर आप पीजी क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद में आपको पढ़ाई भी करनी है और साथ ही साथ आपको आपकी ड्यूटी भी करनी है।
और अगर आप नीट पीजी के किसी भी छात्र से मिलेंगे तो जो फर्स्ट ईयर का जो डॉक्टर होता है, जो फर्स्ट ईयर का इंटर्न रेजिडेंट डॉक्टर होता है, उसके ऊपर भार ज्यादा होता है। वो 12 घंटे, 15 घंटे, 8 घंटे की ड्यूटी नहीं करता है, वो 35 घंटे की ड्यूटी करता है। और कभी-कभी ये 35 घंटे की ड्यूटी 40 घंटे तक भी चली जाती है अगर उनके आगे वाला डॉक्टर वहां पर नहीं आया है तो उनको ही वो सर्व करना होगा और इसके बाद उनको पढ़ने भी जाना होगा। 45% डॉक्टर्स ने बताया कि उन्हें नाइट शिफ्ट के दौरान ड्यूटी रूम नहीं मिलता। जिन डॉक्टर्स को ड्यूटी रूम मिला था उनमें सुरक्षा की भावना अधिक देखने को मिली। सर्वे में डॉक्टरों ने बताया कि कुछ ड्यूटी रूम ऐसे होते हैं जहां अक्सर भीड़ होती है, प्राइवेसी की कमी रहती है। कुछ जगहों पर तो दरवाजे छोड़ दीजिए, ताले छोड़ दीजिए, दरवाजे तक नहीं होते हैं। इस वजह से डॉक्टर्स को आराम करने के लिए रात में दूसरी जगह देखनी पड़ती है। जैसा आपने उस रेजिडेंट डॉक्टर के केस में भी देखा कि वो सेमिनार हॉल गई हुई थी, क्योंकि इमरजेंसी वार्ड में या ओटी में या ओपीडी में जहां उनकी ड्यूटी लगी है वहां पर उनके लिए कोई ऐसी व्यवस्था नहीं की जाती है। और ज्यादातर ये वो कॉलेजेस, ये वो अस्पताल होते हैं जो गवर्नमेंट की ओर से रन किए जा रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की डिमांड रहती है कि आपको साथ ही साथ पढ़ाई भी करनी है और आपको साथ ही साथ सर्व भी करना है। एक तिहाई ड्यूटी रूम में तो बाथरूम तक नहीं है। इतना ही नहीं, आधे से अधिक मामलों में ड्यूटी रूम वार्ड या कैजुअलिटी एरिया से काफी दूर होता है। करीब एक तिहाई डॉक्टर्स रूम में अटैच्ड बाथरूम नहीं मिलता है उनको। इसका मतलब कि डॉक्टर्स को देर रात इन सुविधाओं का उपयोग करने के लिए बाहर जाना ही पड़ता है। डॉक्टर्स ने सुरक्षा बढ़ाने के लिए कई सुझाव दिए। इनमें ट्रेंड सुरक्षा कर्मियों की संख्या बढ़ाना, सीसीटीवी कैमरे लगाना, पर्याप्त रोशनी सुनिश्चित करना, केंद्रीय सुरक्षा कानून यानी कि सीपीए लागू करना, दर्शकों की दर्शकों की संख्या को सीमित करना, अलार्म सिस्टम लगाना, ताले वाले सुरक्षित ड्यूटी रूम्स जैसी बुनियादी सुविधाएं शामिल हों। डॉक्टर जयदेवन ने बताया कि ऑनलाइन सर्वे गूगल फॉर्म के जरिए भारत भर के सरकारी और निजी दोनों तरह के डॉक्टर्स को भेजा गया था। 24 घंटे के भीतर अड़तीस सौ पिचासी डॉक्टर्स के ये जवाब मिले हैं। तो अगली बार जब आप इमरजेंसी में किसी डॉक्टर के पास जाएं और उसको अग-, अगर आप उससे इलाज ले रहे हैं तो आप ये जरूर सोचिएगा या उससे एक बार पूछने की कोशिश कीजिएगा कि वो कितने घंटों से काम कर रहा है और वहां कितनी सुविधाएं हैं। इन सुविधाओं के अभाव में रहकर वो डॉक्टर्स सर्व भी करते हैं और पढ़ाई भी करते हैं। ऐसी वीडियोस के लिए आप देखते रहिए News18 India.